सत्रह सितंबर को लेबनान के बेरूत समेत कई शहरों में अचानक घरों, सड़कों और बाजारों में लोगों की जेब और हाथ में रखे पेजर फटने लगे. सीरियल ब्लास्ट का सिलसिला करीब एक घंटे तक लेबनान से लेकर सीरिया तक चला. रिपोर्ट्स के मुताबिक धमाकों में अठारह लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि चार हजार से ज्यादा लोग जख्मी हो गए हैं. दरअसल बताया जा रहा है कि यह मामला लेबनान में मौजूद हिजबुल्लाह लड़ाकों पर हुए हैं, जिसके बारे में किसी ने सोचा नहीं था. यह बिल्कुल नए तरह का हमला था. रिपोर्ट्स के मुताबिक हमला इतना भयानक था कि ब्लास्ट से पहले उसमें कुछ सेकंड तक बीप की आवाज सुनाई दी. कुछ लोगों के पेजर उनकी जेब में ब्लास्ट कर गए, तो किसी ने बीप की आवाज सुनकर उसे जैसे ही जेब से निकाला तभी ब्लास्ट हो गया. कई पेजर लोगों के हाथ में फट गए. वहीं कुछ चश्मदीदों ने अंतर्राष्ट्रीय मीडिया को बताया कि सत्रह सितंबर को स्थानीय समय के मुताबिक दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर पेजर में धमाके शुरू हुए. चश्मदीदों ने यह भी बताया कि लोगों की जेब से पहले धुआं निकलना शुरू हुआ, फिर धमाके हुए. इन धमाकों से पटाखे फटने लगे और गोलियां चलने जैसी आवाजें आईं. लेबनान, सीरिया में कई शहरों में लड़ाके लंबे समय से पेजर का इस्तेमाल कर रहे हैं. मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये हिजबुल्लाह को निशाना बनाकर किए गए सीरियल pager blast थे, लेकिन इनमें आम लोग भी हताहत हुए हैं. अटैक में बेरूत में मौजूद ईरानी राजदूत मोजताबा अमीनी भी इस pager blast के शिकार हुए हैं. पेजर सीरियल अटैक किस तरह हुआ, किसने किया, इस पर अभी तक किसी ने आधिकारिक तौर पर जिम्मेदारी नहीं ली है, लेकिन आरोप है कि इजराइल की जासूसी संस्था मोसाद पर इसके आरोप लग रहे हैं. ऐसे में इस हमले को लेकर दो बड़े सवाल उठ रहे हैं. पहला ये कि हिजबुल्लाह के लड़ाकों पर यह हमला कौन करवा सकता है, और दूसरा सवाल ये है कि मोबाइल के इस दौर में हिजबुल्लाह के लड़ाके पेजर का इस्तेमाल क्यों कर रहे थे। पहले सवाल का जवाब मोटे तौर पर यह समझा जा सकता है कि इन दिनों गाजा इजराइल युद्ध चल रहा है. इस युद्ध में लेबनान के हिजबुल्लाह के लड़ाके गाजा के hamas के समर्थक और हमदर्द बताए जाते हैं, क्योंकि hamas और हिजबुल्लाह दोनों के ही दुश्मन कॉमन है, यानी इजराइल है. इसलिए hamas के साथ जहां इजराइल युद्ध में शामिल है, वहीं हिजबुल्लाह पर भी इजराइल पर आक्रामक रहता है. हिजबुल्लाह ईरान का सहयोगी है और ईरान की इजराइल से खुलेआम दुश्मनी है. लेबनान के ज्यादातर इलाकों में हिजबुल्लाह का कब्जा रहा है. हाल ही में हिजबुल्लाह ने इजराइल पर कई बार हमले भी किए हैं. इजराइल की उत्तरी सीमा से हिजबुल्लाह अक्सर रॉकेट और मिसाइलों से हमले भी करता रहता है। इसलिए जाहिर तौर पर इजराइल हिजबुल्लाह से इसका बदला चाहता है। समझा जा रहा है कि यह अटैक इजराइल की तरफ से ही किया गया है। अब समझते हैं कि आखिर इसके लड़ाके मोबाइल के जमाने में जहां जहां पल पल की खबर ली जा सकती है, वहां पेजर क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। तो कई अंतर्राष्ट्रीय मीडिया रिपोर्ट्स में इसके पीछे की जो वजह बताई जा रही है कि हिजबुल्लाह ने अपने लड़ाकों को हैकिंग और हमलों के खतरे से बचाने के लिए मोबाइल फोन का इस्तेमाल ना करने के लिए कहा था।
इसी वजह से यहाँ लोग पेजर का इस्तेमाल करते हैं. इसके पीछे की भी एक बहुत पुरानी कहानी है. बात छह मार्च उन्नीस सौ छियानवे की है. हमास का सीनियर मेंबर याह्या अय्याश उस दिन अपने बचपन के दोस्त ओसामा हमद से मिलने गया था. उसने उस रात वही बिताने की सोची. इसी दौरान हमद के घर में फोन बजा. अय्याश को कहा गया कि ये फोन उसके पिता का है, वो उससे बात करना चाहते हैं. जैसे ही उसने बात शुरू की, फोन में धमाका हुआ और वो मर गया. बाद में इजरायली सुरक्षा एजेंसी शिन बेत के पूर्व निदेशक कार्मी गिलोन ने इस बात को स्वीकार किया कि इस धमाकों को एजेंसी ने अंजाम दिया है. हमद के चाचा ने पैसे और इजरायली पहचान मिलने के लालच में अय्याश के हमद के घर आने और रात बिताने की जानकारी दी थी. हालांकि इस कहानी में ट्विस्ट ये है कि हमद के चाचा को ये नहीं पता था कि फोन में पंद्रह ग्राम आर डी एक्स फिट कर दिया गया है. उन्हें तो केवल इतना ही कहा गया था कि इजरायली एजेंसी अय्याश की बातचीत सुनना चाहती है. इस एक घटना ने न सिर्फ हमास बल्कि hezbollah समेत दुनिया भर में इजराइल के दुश्मनों को सतर्क कर दिया. मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस घटना के बाद हमास ने जहां सैटेलाइट फोन का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है, तो वहीं hezbollah ने पेजर का चलन बढ़ाया जो रेडियो वेव से चलता है. साल उन्नीस सौ नब्बे और साल दो हज़ार के शुरुआती दिनों में लोगों में पेजर का काफी क्रेज था. भारत में भी संपन्न लोग और सेलिब्रिटीज संदेशों के आदान प्रदान के लिए पेजर का इस्तेमाल किया करते थे, लेकिन देखते ही देखते पेजर का जमाना पुराना हो चला और फोन ने पेजर की जगह बना ली. न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल सात अक्टूबर को इजराइल पर हुए हमले के बाद इजरायली सेना I D F और खुफिया एजेंसी मोसाद के रडार से बचने के लिए hezbollah के सदस्यों ने pagers का बड़े स्तर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया ताकि इजराइल की खुफिया एजेंसी उन्हें ट्रैक ना कर पाए. लेबनान में hezbollah के लड़ाके आपस में मैसेज भेजने के लिए पेजर का इस्तेमाल करते रहे हैं. मोबाइल या फिर किसी भी दूसरी कम्युनिकेशन डिवाइस की तुलना पेजर को ज्यादा सुरक्षित माना गया है. ऐसा इसलिए क्योंकि इस डिवाइस को पकड़ पाना इतना आसान नहीं है. ऑपरेटर यानी जो भी व्यक्ति मैसेज भेज रहा है वो रेडियो फ्रिक्वेंसी की मदद से पेजर से मैसेज भेज सकता है. वहीं इन धमाकों के बाद पेजर अचानक से दुनिया में चर्चा में आ गया था. सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह सवाल उठ रहे हैं कि आखिरकार ये पेजर क्या है और कैसे इतनी बड़ी तबाही की वजह बना है. मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक hezbollah के अधिकारियों ने ये पुष्टि की है कि जितने pager blast हुए हैं उनमें से कई pagers उनके सदस्यों के थे. ये पेजर जिन्हें hezbollah संचार का एक सुरक्षित तरीका मान रहा था, वही उस पर हमले का हथियार बन गए. मीडिया रिपोर्ट्स ने यह भी बताया है कि पेजर में विस्फोट के कारण अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाए हैं, लेकिन ऐसी अटकलें जरूर हैं कि पेजर के भीतर लिथियम बैटरी के ज्यादा गर्म होने की वजह से ये ब्लास्ट हुए. इन बैटरियों को गर्म करने के लिए विस्फोटक अंदर रखा गया था, जिसे पेजर निर्माण या डिलीवरी के समय ही डाला गया होगा. रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि hezbollah ने ताइवान की गोल्ड अपोलो नाम की कंपनी को लगभग तीन हजार पेजर का ऑर्डर दिया था, लेकिन समझा यह जा रहा है कि इन पेजर के लेबनान पहुंचने से पहले ही उसमें छेड़छाड़ कर दी गई. इन पेजर को इस साल अप्रैल से मई के बीच ताइवान से लेबनान भेजा गया था.
ऐसे में माना जा रहा है कि इन हमलों की साजिश महीनों पहले रची गई थी. तो वहीं कुछ जानकार ये भी मान रहे हैं कि संभव है कि पेजर को हैक किया गया हो और बैटरी ज्यादा गर्म हो गई हो, इस वजह से पेजर डिवाइस फट गया हो. hezbollah के साथ लंबे समय से चल रहे संघर्ष में इसके लड़ाकों को ठिकाने लगाने के लिए इजराइल ने एक गुप्त अभियान चलाया और पेजर के जरिए इस धमाकों को अंजाम दिया गया. हालांकि इजराइल ने आधिकारिक तौर पर इस घटना पर कोई टिप्पणी अभी तक नहीं की है, लेकिन hezbollah ने पेजर के एक साथ विस्फोट के लिए इजराइल को ही जिम्मेदार ठहराया है, उसी को ही दोषी माना है और चेतावनी दे डाली है कि इजराइल से इन हमलों का बदला ले लिया जाएगा. hezbollah ने एक बयान में कहा है कि इस आपराधिक कृत्य के लिए इजराइल जिम्मेदार है और उसे इस आक्रमण के लिए निश्चित रूप से सजा मिलेगी. फिलहाल इन धमाकों को hezbollah के लिए बड़ा झटका बताया जा रहा है और इससे उभरने में उसे लंबा समय लग सकता है. सुरक्षा की सेना ने hezbollah के पूरे तंत्र पर सवालिया निशान लगा दिए हैं. इस तरह की तमाम जानकारी और तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए times now Navbharat digital के साथ. नमस्कार.